कहते हैं khichdi के हैं पाँच यार, घी, दही, चोखा, पापड़ और अचार। तो हाय दोस्तों, मैं कुसुम, स्वागत है आपका Kusum Rasoi में। आज हम बनाएँगे ये चटपटी सी instant khichdi प्रेशर कुकर में और इसे सर्व करेंगे इसके पाँच दोस्तों के साथ। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। अगर आपके पास वक्त है तो एक घंटा पहले चावल दाल को भिगोएँ, अगर वक्त नहीं है तो बनाने से पहले इसे भिगोएँ। तो मैंने लिया वन फोर्थ कप तुअर दाल और एक बड़ा चम्मच मसूर दाल, एक बड़ा चम्मच चना दाल और एक बड़ा चम्मच मूंग दाल। तो ये ऑर्गेनिक मूंग दाल है, इसलिए इसमें थोड़े छिलके नज़र आ रहे हैं। अब इसमें डालेंगे हम हाफ कप चावल। तो आप कोई भी चावल यूज़ कर सकते हैं, जो आप डेली खाने में यूज़ करते हैं उसे डालें। अब इसे हम दो पानी धो लेंगे। दो पानी धो करके तब इसे हम फुलाएँगे ताकि इसमें जो गंदगी हो वो निकल जाए। और अब इसमें हम पानी डाल करके एक घंटे के लिए भिगो देंगे ताकि ये चावल दाल अच्छी तरह से फूल जाए। अगर आपके पास वक्त नहीं है तो khichdi बनाना शुरू करने से पहले चावल को धो करके और पानी में भिगो दें। और अब शुरू करते हैं हम khichdi बनाना। तो प्रेशर कुकर को रखेंगे गैस पे और इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी। घी जब गर्म हो जाए तो इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा और दो तेज़पत्ता। अब इसमें डालेंगे हम आधा इंच अदरक छोटे पीस में कट किया हुआ और चार पाँच करीना लहसुन की बारीक कट करके। अब इसे हमें गुलाबी होने तक फ्राई करना है। इसमें हम डाल देंगे दो हरी मिर्च को बारीक कट करके और जब ये गुलाबी हो जाए तो इसमें हम डालेंगे एक छोटा आलू छोटे पीस में कट किया हुआ। इसे भी हमें हल्का गुलाबी होने तक फ्राई करना है। तो इसी के साथ हम गोभी भी फ्राई कर लेते हैं। तो मैंने थोड़ा सा गोभी लिया, छोटे पीस में कट किया और एकदम छोटा भी नहीं कट करना है और इसे डंडल के साथ रखना है। अगर डंडल नहीं रहेगा तो जब khichdi पकेगी तो गोभी पूरी तरह से गल जाएगा। तो जब आलू और गोभी फ्राई हो जाए तो इसमें हम डालेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक स्लाइस करके और इसे हम हल्का गुलाबी होने तक फ्राई करेंगे। देखिए इस तरह से। और अब इसमें डालेंगे हम गाजर छोटे पीस में कट किया हुआ। जो सब्जियाँ हैं वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, जो आपको पसंद हो वो डालें, जो ना पसंद हो उसे छोड़ दें। बिना सब्जियों के भी khichdi बहुत टेस्टी बनती है। इसे तीस सेकंड हम फ्राई करेंगे और इसमें डालेंगे हम एक मीडियम साइज़ का टमाटर छोटे पीस में कट करके। इसे हमें ज़्यादा गलाना नहीं है, बस तीस सेकंड इसे फ्राई करें। और अब इसमें डालेंगे हम आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और बस हमें इसे मिक्स करना है, ज़्यादा फ्राई करने की आवश्यकता नहीं है। तो अब इसमें डालेंगे हम चावल और दाल जो हमने भिगो करके रखा था ना, उसे पानी से छान कर, पानी के साथ नहीं डालना है क्योंकि हम चावल और दाल को थोड़ा सा फ्राई करेंगे। तो इसे हम एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे। गैस के फ्लेम को मीडियम रखें।
और अब इसमें डालेंगे हम आधा छोटा चम्मच गरम मसाला। और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हमें डालना है पानी। तो दाल और चावल मिक्स करके एक कप पूरा होता है तो हमें चार कप पानी डालना है। तो जितना भी दाल चावल की क्वांटिटी हो उसका चार गुना पानी डालें। और अब इसमें डालेंगे हम स्वाद अनुसार नमक। तो मैंने यहाँ एक छोटा चम्मच भर कर नमक डाला है, थोड़ा सा और डाल देते हैं। और इसमें लास्ट में डालेंगे एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी का पाउडर। ये रोस्ट किया हुआ कसूरी मेथी है, उसका पाउडर बनाकर डाल रही हूँ। और अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करें और गैस के फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। और इसमें मैं डाल रही हूँ एक आलू। इसे छील कर बड़ा आलू था तो मैंने दो पीस में कर दिया है, क्योंकि इसका दोस्त हमें चोखा भी तैयार करना है। अब इसकी लीड को लगा करके एक विसिल आने तक कुक होने देना है और इसके प्रेशर को हम खुद से रिलीज होने देंगे। अगर चावल दाल को आपने नहीं भिगोया है तो गैस के फ्लेम को स्लो कर दें और तब एक विसिल आने दें। और जब इसका प्रेशर खुद से रिलीज हो जाए तो हम इसे खोल कर देखेंगे। तो देखिए khichdi ड्राई है, इसमें हमें पानी डालना होगा, मगर उससे पहले हमने आलू जो डाला है उसे निकाल लेंगे। इसे ज़्यादा मिक्स नहीं करें, नहीं तो आलू जो है वो पूरी तरह से khichdi में मिल जाएगा। दूसरा पीस भी निकाल लेते हैं। कहाँ गया भाई, ये रहा। तो इसे भी हम साइड में रख देते हैं, पहले khichdi तैयार कर लेते हैं। तो khichdi की कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के लिए इसमें हम गर्म पानी डालेंगे। जितना गाढ़ा या पतला रखना हो उस हिसाब से पानी डालें। इसे ज़्यादा मिक्स नहीं करना है, नहीं तो सारी सब्जियां जो हैं हलवा बन जाएंगी। तो देखिए khichdi तो लगभग तैयार है, मगर इसमें भी तड़का लगाना बाकी है। तो तड़का पैन को रखेंगे हम गैस पे और इसमें डालेंगे एक चम्मच घी। घी जब गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा और वन फोर टी स्पून हींग और दो सूखी लाल मिर्च को तोड़ करके डालें और चार पांच कड़ी पत्ता डालेंगे। अब गैस को ऑफ़ करें और इसे फटाफट हम डालेंगे khichdi में और कुकर को कवर कर दें ताकि तड़के का स्मेल khichdi में जाए, बाहर ना फैले। अब तैयारी करते हैं चोखे की। तो पैन को रखें गैस पे और इसमें डालें एक चम्मच मस्टर्ड ऑयल और इसमें डालेंगे आधा इंच अदरक छोटे पीस में कट किया हुआ। तो ऑयल हमें ज़्यादा नहीं डालना, नहीं तो जो चोखा है वो ऑयली ऑयली हो जाएगा। अब इसे हल्का गुलाबी होने तक हमें फ्राई करना है। अब इसमें डालें एक हरी मिर्च को छोटे पीस में कट करके और एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक चॉप करके और इन सबको हल्का गुलाबी होने तक हमें फ्राई करना है। रेड या फिर ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। तो प्याज देखिए फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम मैश किए हुए आलू को डालेंगे।
और इसमें डालें स्वाद अनुसार नमक। अब इसे हल्का गुलाबी होने तक हमें फ्राई करना है। तो देखिए, ये चोखा तैयार है। लास्ट इसमें डालेंगे हम थोड़ी सी बारीक कट की धनिया पत्ती को और इसे मिक्स करें। तो ये हमारा टेस्टी चोखा तैयार है। तो khichdi का एक दोस्त तो तैयार हो गया, दूसरे दोस्त को चलते हैं बनाने तो वो है पापड़। तो पापड़ को हम फ्राई नहीं करेंगे, रोस्ट करेंगे, मगर रोस्ट करने से पहले इसके ऊपर थोड़ा सा घी अप्लाई करेंगे, जिससे इसका टेस्ट जो है वो बढ़ जाएगा। तो, तो दोनों साइड अच्छी तरह से घी लगा दें और चलते हैं इसे रोस्ट करने। तो जब ये पापड़ अच्छी तरह से सिक जाए दोनों तरफ से तो इसे फटाफट हम फोल्ड करेंगे गर्मा गर्म, नहीं तो फिर ये फोल्ड नहीं हो पाएगा। देखिए तो हो गया तैयार सर्व करने के लिए। तो गर्मा गर्म khichdi को सर्व करें इसके पांच दोस्तों के साथ, घी, दही, चोखा, पापड़ और अचार के साथ। तो ये टेस्टी khichdi पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें।